हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Massiveskill Mechanical में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस Vidio में मैं आप सभी लोगों को Mechanical Engineering में Production Engineering का टॉप 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और आंसर डिस्कस करूंगा, जो कि आपके आगे आने वाले किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। Vidio में जो क्वेश्चन लिए मैंने, क्वेश्चन सारे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप प्लीज़ इस पूरे Vidio को पूरा एंड तक देखिए ताकि आपसे एक भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिस ना हो। और अगर आपको इस Vidio का फ्री में PDF चाहिए तो उसके लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है कि the trade name of a non ferrous cast alloy composed of cobalt, chromium and tungsten is called ceramic, stellite, diamond या सीमेंटेड कार्बाइड। तो देखिए कंपोजिशन किसका किसका है, तो कोबाल्ट, क्रोमियम एंड टंगस्टन का। तो ये क्या कहलाता है, तो ये आपका स्टेलाइट कहलाता है। तो B is a correct answer. Question number two में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या है कि coarse grain grinding wheel is used to grind hard and brittle material, soft and ductile material, hard and ductile material, soft and brittle material. तो देखिए जो ग्राइंडिंग व्हील होता है आपका दो टाइप का होता है, एक होता है आपका कोर्स ग्रेन और दूसरा होता है आपका फाइन ग्रेन। ठीक है, सबसे पहले आप तो ग्राइंडिंग व्हील देखिए, तो ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये इसको क्या कहते हैं, तो ये आपका ग्राइंडिंग व्हील है। अभी यहाँ पे जो कोर्स ग्रेन होता है, कोर्स ग्रेन आपका सॉफ्ट ग्रेड के लिए यूज़ करते हैं, तो सॉफ्ट एंड डक्टाइल मटेरियल के लिए, और जो आपका फाइन ग्रेन है वो आपका हार्ड एंड ब्रिटल मटेरियल के लिए यूज़ किया जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है कि the abrasive slurry used in ultrasonic machining contain fine particles of aluminium oxide, boron carbide, silicon carbide या एनी वन ऑफ these. तो एब्रेसिव स्लरी किसमें, यूएसएम में। ठीक है, यूएसएम यानी कि अल्ट्रासोनिक मशीनिंग। तो अल्ट्रासोनिक मशीनिंग में क्या क्या यूज़ होता है, तो आपका एल्यूमिनियम ऑक्साइड भी होता है, A L two O three, silicon carbide भी होता है, एस आई सी और बोरोन कार्बाइड भी होता है। मतलब D is a correct answer. Question number four में चलते हैं कि high speed steel cutting tool operate at cutting speed two to three times lower या two to three times higher than carbon steel tool. देखिए बेसिकली आपको कंफ्यूजन कहाँ पे होता है, तो इसी में होता है, ए और बी में। ये तो आपको पता है कि ये मैक्सिमम लोगों के स्टूडेंट को पता रहता है कि ये नहीं है। तो हाई स्पीड स्टील यानी कि एच एस एस, तो आपका जो हाई कार्बन स्टील होता है इससे ये हार्डर होता है, कितना, two to three times higher. अगर इसी क्वेश्चन को उल्टा कर दे कि हाई कार्बन स्टील जो है हाई स्पीड स्टील से क्या रहेगा, तो वो आपका two to three times lower हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि the factor which affect the tool life is tool geometry, cutting speed, feed rate या ऑल ऑफ this. तो देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि कौन सा फैक्टर है जो कि आपका टूल लाइफ को अफेक्ट करता है। यहाँ पे मैक्सिमम नहीं बोला है, आपको एक चीज़ ध्यान रखना है। अगर मैक्सिमम बोलेगा तो वो आपका कटिंग स्पीड है, और अगर मैक्सिमम नहीं बोलेगा मतलब ये तीनों ही ज़्यादा जो है आपका फ़र्क पड़ता है, मतलब D is a correct answer. Question number six में चलते हैं कि in lapping operation the amount of metal removed is zero point double zero five to zero point zero one M M, zero point zero one M M to zero point one M M, zero point zero five to zero point one M M, zero point five to one M M. तो लैपिंग ऑपरेशन में जो आपका अमाउंट ऑफ मेटल जो रिमूव होता है वो कितना होता है, तो वो होता है zero point double zero five to zero point zero one M M. तो A is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि the cutting force in up milling in zero maximum या decrease from maximum to zero या increase from zero to maximum per tooth movement of the cutter. तो देखिए जो कटिंग फोर्स होता है आपका अप मिलिंग होता है और एक आपका डाउन मिलिंग होता है। तो अप मिलिंग में क्या होता है कि जैसे ये आपका वर्क पीस है और यहाँ पे जो आपका एक डायग्राम सही बना था, दो मिनट रुकिए, ये ऐसा रहता है। ओके, तो मान लीजिए आपका जो ये यहाँ पे जो ग्राइंडिंग व्हील है, सॉरी आपका मिलिंग का जो मिलिंग का टूथ है, या ये आपका मिलिंग के लिए जो आपका यहाँ इधर टीथ रहता है, तो जो मिलिंग मशीन में जो क्या रहेगा, अप मिलिंग में जो डायरेक्शन रहेगा वो अपोजिट में रहेगा, यानी कि इधर आपका आपका वर्क पीस है तो उसका रोटेशन अपोजिट रहेगा। तो अपोजिट रहने की वजह से शुरू में जो आपका कटिंग फोर्स रहेगा वो जीरो रहेगा, बाद में आपका मैक्सिमम हो जाएगा। मतलब option number D is a correct answer कि in up milling cutting force जो है, जो कटिंग फोर्स लगेगा वो increase from zero to maximum. अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट है कि the height of each tooth of a broach is same throughout in progressively decreasing order, in progressively increasing order या नन ऑफ this. तो height of each tooth of broach यानी कि ब्रोचिंग मशीन का या जो ब्रोचिंग होता है उसमें ब्रोच का जो आपका ये जो ब्रोच है इसका जो आपका हाइट पूछ रहा है, ये हाइट क्या रहेगा, तो हाइट आपका प्रोग्रेसिवली इंक्रीजिंग ऑर्डर में रहेगा। तो C is a correct answer. Question number nine में चलते हैं कि right hand tool on a lathe cut most efficiently when it travel from left to right end of a lathe bed, from right to left end of a lathe bed या with the help of a compound slide या अक्रॉस द बेड. तो राइट हैंड टूल और आपका होता है एक लेफ्ट हैंड टूल। तो राइट हैंड टूल जो है आपका राइट टू लेफ्ट जाता है और लेफ्ट हैंड टूल जो है आपका वो लेफ्ट टू राइट जाता है। आपको ये चीज़ें ध्यान रखना है। राइट हैंड टूल मतलब राइट से स्टार्ट करेगा, लेफ्ट हैंड टूल मतलब लेफ्ट से स्टार्ट करेगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन है कि the surface finish is improve by the increase in cutting speed, nose radius, true rake angle या ऑल ऑफ this. तो किसी भी सरफेस फिनिश अगर आपको किसी भी कटिंग टूल का इंप्रूव करना है तो क्या करेंगे आप, तो उसका कटिंग स्पीड बढ़ा सकते हैं, नोज रेडियस बढ़ा सकते हैं, रेक एंगल भी बढ़ा सकते हैं। मतलब D is a correct answer. Question number eleven है कि the cutting speed for drilling copper with high speed steel drill vary from ten to twenty metre per minute, eighteen to thirty metre per minute, twenty four to forty five metre per minute या sixty to ninety metre per minute. तो देखिए कटिंग स्पीड जो होता है फॉर ड्रिलिंग, किसमें ड्रिल कर रहे हैं हम, कॉपर में ड्रिलिंग कर रहे हैं, किसमें, हाई स्पीड स्टील ड्रिल से। तो उस केस में कॉपर के केस में क्या रहेगा, तो ये आपका eighteen to thirty metre per minute रहेगा। मैक्सिमम किस में रहेगा, तो मैक्सिमम यानी कि सिक्सटी टू नाइन्टी मीटर जो दिया है ये आपका रहेगा एल्यूमिनियम के केस में। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे क्या बोल रहा है, तो ये मान लीजिए ये वाला जो सरफेस है ये आपका कॉपर है और ये जो टूल है ये आपका है हाई स्पीड स्टील का। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि high speed steel tool retain their hardness up to a temperature of 250 degree centigrade, 350 degree centigrade, 500 degree centigrade या 900 डिग्री सेंटीग्रेड। तो हाई स्पीड स्टील का जो टूल होता है वो हार्डनेस कितना तक, अप टू टेम्परेचर कितना हार्डनेस रिटेन करता है, तो वो 900 डिग्री सेंटीग्रेड तक। तो D is a correct answer. Question number thirteen है कि the material which on machining produce chips with built up edge is brittle material, tough material, hard material या डक्टाइल मटेरियल। तो देखिए मशीनिंग के लिए किस, देखिए मशीनिंग जो है बेसिकली आपका तीन टाइप का होता है। एक होता है आपका कंटिन्यूस चिप्स, एक होता है आपका डिसकंटिन्यूस चिप्स और एक होता है आपका continuous chips with B U E यानी कि बिल्टअप एज।
तो कंटिन्यूस चिप्स और continuous chips with built up edge दोनों जो है किसमें बनता है, तो वो आपका डक्टाइल मटेरियल में बनता है। वहीं आपका जो डिसकंटिन्यूस चिप्स है वो आपका ब्रिटल मटेरियल में बनता है। क्वेश्चन नंबर 14 में चलते हैं कि the chuck used for setting up of heavy and irregular shape work should be four jaw independent chuck, three jaw universal chuck, magnetic chuck या ड्रिल चक। तो कौन सा चक यूज़ करते हैं for setting up heavy and irregular shape? Heavy and irregular shape का जो वर्क रहता है उसमें हम फोर जा इंडिपेंडेंट चक यूज़ करते हैं। तो A is a correct answer. Question number 15 है कि ceramic tool are fix to tool body by soldering, brazing, welding या क्लैंपिंग। तो जो सिरेमिक टूल होता है उसका जो बॉडी होता है वो किससे फिक्स करते हैं, तो उसका बॉडी हम ब्रेजिंग से फिक्स करते हैं, यानी कि B is a correct answer. Question number 16 है कि the soft grade grinding wheel are denoted by the letter of A to H, I to P, Q to Z या ए टू पी। देखिए आपका यहाँ पे जो ग्राइंडिंग व्हील होता है उसको तीन ग्रेड में डिफाइन करते हैं, एक आपका सॉफ्ट ग्रेड, एक आपका मीडियम ग्रेड और तीसरा होता है आपका हार्ड ग्रेड। तो सॉफ्ट ग्रेड जो है वो होता है आपका A to H, medium grade जो होता है वो होता है आपका आई टू पी और हार्ड ग्रेड जो होता है वो होता है आपका क्यू टू जेड। तो ये तीनों ही ग्रेड है और तीनों ग्रेड आपको पता होना चाहिए। एग्जाम में ज़रूरी नहीं कि आपका सॉफ्ट ग्रेड ही आएगा, वहाँ पे कुछ भी आ सकता है। क्वेश्चन नंबर 17 है कि the size of a shaper is given by stroke length, motor power, mass of machine या रेट साइज। तो जो शेपर का जो साइज होता है वो किस में डिफाइन होता है, तो वो आपका शेपर का स्ट्रोक लेंथ है। तो A is a correct answer. Question number 18 है कि the main purpose of a boring operation as compare to drilling, drill a hole, finishing the drill hole, correct the hole या इनलार्ज द एग्जिस्टिंग होल। तो देखिए बोरिंग का बोरिंग का बेसिक डेफिनेशन ये यही है कि enlarging the existing hole that is called boring. तो D is a correct answer. यहाँ पे ड्रिल होल मतलब वो ड्रिलिंग है, फिनिश द ड्रिल होल ये किसके लिए है, तो ये आपका टैपिंग के लिए बोल सकते हैं या आपका फिनिशिंग के लिए बोल सकते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है कि carbide tip tool usually have negative rake angle, positive rake angle, any rake angle या नो रेक एंगल। तो कार्बाइड का जो टूल होता है उसमें कौन सा रेक एंगल होता है, तो रेक एंगल आपका नेगेटिव होता है। तो A is a correct answer. Last question है क्वेश्चन नंबर 20 कि gear burnishing is a process for surface finishing, undercut gear, cycloidal gear या remove residual stress from teeth root. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा ये आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं अगर आपको इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर पता है तो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि आगे आने वाले इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप बिल्कुल भी मिस ना करें। नीचे आपको आंसर की है ताकि बाद में अगर आपको PDF से प्रिपरेशन करना है तो आप देख के समझ सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिए। फिर।